तूफान का आना भी बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में, पता तो चलता है कौन हाथ पकड़े रहता है और कौन छोड़ देता है। नमस्कार, जय हिंद साथियों। Reet एग्जाम 2021 हेतु सामाजिक अध्ययन की जो अपनी टॉपिक वाइज मैराथन सीरीज चल रही है, सीरीज संख्या आज 89 और आज की सीरीज के अंदर हम प्रारंभ कर रहे हैं राजस्थान के भौतिक प्रदेश। यहाँ से जितने भी सवाल बनेंगे उनका संकलन किया जा रहा है। राजस्थान के भौतिक प्रदेश। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आप शेयर कर दीजिएगा और पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अपना टेलीग्राम चैनल का नाम है Kavi Aadi Ganesh हिंदी, जिसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। प्रारंभ करते हैं। पहला सवाल है भौतिक प्रदेश या भौतिक राजस्थान के भौतिक विभाग के अंदर। राजस्थान के भौतिक विभाजन में उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश व पूर्वी मैदानी भाग अवशेष हैं। टेथिस सागर के, गोंडवाना लैंड के, अंगारा लैंड के या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश व पूर्वी जो मैदानी भाग हैं वो अपने टेथिस सागर के अवशेष हैं। व्याख्या में देख लीजिए आप। तथा मध्यवर्ती अरावली प्रदेश और दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश ये गोंडवाना लैंड के अवशेष हैं। भारत व राजस्थान में अंगारा लैंड के अवशेष नहीं है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। या तो टेथिस सागर के मिलेंगे या फिर गोंडवाना लैंड के मिलेंगे। अंगारा लैंड का अपने यहाँ भारत और राजस्थान में कोई कनेक्शन नहीं है। अगला देखिए, राजस्थान के भौगोलिक प्रदेशों में सर्वप्रथम किस प्रदेश का उद्भव हुआ? दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश का, पूर्वी मैदानी प्रदेश का, मरुस्थल प्रदेश का या फिर अरावली पर्वतमाला का? तो उत्तर हो जाएगा द, सर्वप्रथम अरावली पर्वतमाला का उद्भव हुआ था। फैक्ट में देख लीजिए, इन प्रदेशों के उद्भव का जो क्रम है, सबसे पहले अरावली पर्वतमाला का उद्भव हुआ, फिर दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश का, फिर पूर्वी मैदानी प्रदेश का और फिर मरुस्थलीय प्रदेश का, ये क्रमानुसार था। अगला सवाल देखिए, शब्दावली की दृष्टि से राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को कितने भागों में बांटा गया है? चार, पाँच, छः या फिर तीन? उत्तर हो जाएगा द, तीन भागों में। कौन कौन से हैं वो देखिए, तीन भाग है अपने। पहला है मरु, इसमें मरुस्थल प्रदेश व पूर्वी मैदानी प्रदेश है। दूसरा मेरु, अरावली पर्वतीय प्रदेश को रखते हैं इसके अंदर। और तीसरा है माल, इसका अर्थ है पठारी प्रदेश, इसमें दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश को हम रखते हैं। अगला सवाल देखिए, इसके अंदर आपको मिलान करना है। एक तरफ अपने प्रदेश या मैदान है और दूसरी तरफ है प्रदेशों का निर्माण चट्टानों से। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मिलान करके बता देता हूँ मैं आपको। एक के अंदर हो जाएगा सी, पश्चिमी बालू प्रदेश, पश्चिमी जो बालू मैदान है उसके अंदर होगा रायलो क्रिस्टे क्रिस्टेसय। तो अपना पश्चिमी जो बालू मैदान है इसका हो जाएगा रायलो क्रिस्टेसम क्रम। दो के अंदर हो जाएगा ए, अरावली पर्वतीय जो प्रदेश है इसमें अरावली दिल्ली क्रम। और तीसरा जो है तीन के अंदर हो जाएगा बी, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश के अंदर आर्कियन विंध्यन क्रम। वहीं उच्चावच धरातल के नीचे, धरातल के ऊंचे नीचे स्वरूप को उच्चावच कहा जाता है। आगे देखिए जो अगला फैक्ट है, संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान का भौतिक स्वरूप भारत के उत्तरी वृहद मैदान और प्रायद्वीपीय पठार जैसे उच्चावच प्रदेशों का हिस्सा है। अगला सवाल देखिए, उच्चावच के प्रकार हैं पर्वत, पठार, मैदानी भाग, सभी। उत्तर हो जाएगा ये सभी है जो उच्चावच के प्रकार हैं। फैक्ट देखिए, यहाँ से भी सवाल बन सकता है, पूछा जा सकता है। राजस्थान के भौगोलिक प्रदेशों का निर्धारण सर्वप्रथम प्रोफेसर वी सी मिश्रा ने किया था। राजस्थान के जो भौगोलिक प्रदेश है उनका जो निर्धारण है सबसे पहले किसने किया? प्रोफेसर वी सी मिश्रा ने। इन्होंने राजस्थान को सात भागों में बांटा था और राजस्थान को दूसरी बार जलवायु के आधार पर भौगोलिक प्रदेशों में बांटने का जो काम किया था वो किया था एस के सेन ने, और इन्होंने राजस्थान को तीन भागों में बांटा। अगला फैक्ट देखिए, और तीसरी बार भौगोलिक प्रदेशों में जो बांटने की, डिवाइड करने का जो प्रयास किया वो किया था डॉक्टर रामलोचन सिंह ने, और उन्होंने राजस्थान को दो भागों में, चार उपभागों में व बारह लघु प्रदेशों में बांटा था। डॉक्टर रामलोचन सिंह ने दो भागों में मुख्य रूप से, फिर चार उपभाग और बारह लघु प्रदेशों में विभाजित किया। अगला सवाल है अपना, राजस्थान को उच्चावच के आधार पर कितनी स्थलाकृति स्वरूपों में बांटा गया है? चार, तीन, दो या पाँच? उत्तर हो जाएगा ए, चार के अंदर। कौन कौन से हैं? उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल प्रदेश, मध्यवर्ती अरावली पर्वतीय प्रदेश, दक्षिण पूर्व का पठारी प्रदेश और पूर्व का नदियों द्वारा निर्मित मैदानी प्रदेश। अगला सवाल है अपना, विश्व का एकमात्र जीवंत मरुस्थल जो कि टेथिस सागर के अवशेष के रूप में है, सहारा मरुस्थल, थार का मरुस्थल, कालाहारी मरुस्थल या फिर इनमें से कोई नहीं।
क्या उत्तर हो जाएगा? ब, थार का मरुस्थल। व्याख्या में देख लीजिए, इसे ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी कहा जाता है और यह विश्व का सबसे युवा मरुस्थल है। ये दोनों सवाल पूछे, ग्रेट इंडियन डेजर्ट वाला भी पूछा गया और विश्व का सबसे युवा मरुस्थल ये भी पूछा गया, तो दोनों चीज़ ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल अपना, राजस्थान का मरुस्थल थार के मरुस्थल का तीन बटा पाँच हिस्सा रखता है, जो एक लाख पचहत्तर हज़ार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यह राजस्थान के कितने जिलों को कवर करता है? दस, ग्यारह, बारह या फिर तेरह? क्या उत्तर होगा? द तेरह जिलों को। ठीक है, फैक्ट देखिए आप, यह राजस्थान के इकसठ पॉइंट एक एक परसेंट भाग पर फैला हुआ है। यहीं राज यहाँ पर जो राज्य की है चालीस परसेंट जनसंख्या निवास करती है, इकसठ पॉइंट एक एक भाग पर चालीस परसेंट जनसंख्या निवास करती है। उत्तर पश्चिमी मरुस्थल राजस्थान की अधिक जो अधिकतम लंबाई है वो है छह सौ चालीस किलोमीटर। उत्तर पश्चिमी राजस्थान मरुस्थल की जो ढाल है उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम है। ठीक है, अगला सवाल देखिए, उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश का जनसंख्या घनत्व है एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन या फिर एक सौ चार। उत्तर हो जाएगा स, एक सौ तीन। फैक्ट देखिए, यह सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला मरुस्थल है और मरुस्थलों के अंतर्गत सर्वाधिक जैव विविधता इसी मरुस्थल में पाई जाती है। इसी कारण डॉक्टर ईश्वरी प्रकाश ने इस क्षेत्र को रुक्ष क्षेत्र भी कहा है। इस प्रदेश में वर्षा जो है बीस से पचास सेंटीमीटर होती है औसतन। इस मरुस्थल में क्रिएटोफाइटस बीस से तीस फीट लंबी मुसला जड़ वाले पादप है जो देखने को मिलते हैं हमें। अगला सवाल है, उच्चावच व शुष्कता की दृष्टि से मरुस्थलीय प्रदेश को कितने उपविभागों में बांट सकते हैं? दो, तीन, चार या फिर पाँच? तो उत्तर हो जाएगा से चार उप विभागों में बांट सकते हैं। कौन कौन से? महान मरुस्थल भारत पाक सीमा के सहारे स्थित है। चट्टानी प्रदेश बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर चट्टाने। लघु मरुस्थल कच्छ की खाड़ी से बीकानेर तक और अर्ध शुष्क प्रदेश में लूनी बेसिन व शेखावाटी क्षेत्र। अगला सवाल देखिए, वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो ज़रूर कर दें, आप पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब भी कर लेना। अगला है, पच्चीस सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा के आधार पर उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल को कितने समान भागों में बांटा जा सकता है? यह सवाल भी पूछा गया है। दो, तीन, चार या पाँच?
उत्तर हो जाएगा ए, दो में। शुष्क प्रदेश या मरुस्थलीय प्रदेश, अर्ध शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश। आगे देखिए, शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश के अंतर्गत आने वाले जिले हैं संपूर्ण जैसलमेर, संपूर्ण बीकानेर, आधा चुरू, आधा बाड़मेर, एक बटा तीन नागौर, दो बटा तीन जोधपुर या सभी विवरण सही है। तो क्या उत्तर हो जाएगा यहाँ पर? द है जो सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाला स्थान जो है शुष्क प्रदेश कहलाता है। राजस्थान में सबसे कम वर्षा वाला स्थान सम जैसलमेर है। समगांव जैसलमेर वनस्पति रहित स्थान भी कहलाता है। वहीं शुष्क प्रदेश को हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला तो हो जाएगा बालू का स्तूप युक्त प्रदेश और दूसरा है बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश। और मरुस्थलीय प्रदेश में अट्ठावन पॉइंट पाँच जीरो परसेंट जो बालू का स्तूप है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल है, मरुस्थलीय प्रदेश के बालू का स्तूपों को कितने भागों में बांटा जा सकता है? दो, तीन, चार या फिर पाँच। उत्तर हो जाएगा अपना दो भागों में बांटा जा सकता है। और दो कौन कौन से? अनुदैर्ध्य बालू का स्तूप पवनों के समानांतर बनने वाले लंबे गहरे व स्थिर स्तूप, और दूसरा अनुप्रस्थ बालू का स्तूप पवनों के विपरीत बनने वाले बरखान बालू का स्तूप जो अर्धचंद्राकार होते हैं, और बरखान स्तूप सर्वाधिक विनाशक होते हैं। अगला सवाल है, बरखान के बीच के मार्ग को कहते हैं गारो, मारो, जारो, पारो। सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना द. ठीक है, अगला सवाल देखिए, बालू का स्तूपों बालू का स्तूपों पर लहरदार छोटी छोटी परतों को कहते हैं उर्मिला, डोल, नेरवा, सभी। उत्तर हो जाएगा ए। वहीं फैक्ट में देख लीजिए, डोल जो है लंबाई में स्थित बालू का स्तूपों को कहा जाता है। वहीं नेरवा झाड़ियों के पीछे निर्मित बालू का स्तूप को कहा जाता है। रेखिक बालू का स्तूपों का प्रकार है जो नहीं है। अगला देखिए आप सवाल, मरुस्थल प्रदेश का कितना भाग बालू का स्तूप मुक्त है? अट्ठावन पॉइंट पचास, बावन पॉइंट बीस, पचास परसेंट या इकतालीस पॉइंट पचास परसेंट।
तो कितना प्रदेश है जो परसेंटेज में बालू का स्तूप मुक्त है? उत्तर हो जाएगा द. व्याख्या में देखिए आप, छप्पन की पहाड़ियों के अन्य नाम ग्रेनाइट पर्वत, सुंदा माताजी पर्वत, सिवाना पर्वत, नाकोड़ा पर्वत। छप्पन की पहाड़ियों के मध्य स्थित हल्देश्वर की पहाड़ियों में पीपलूद नामक स्थान को मारवाड़ का लघु माउंट कहा जाता है, ध्यान में रखिएगा। और छप्पन की पहाड़ियों पहाड़ियाँ व हल्देश्वर पहाड़ियाँ बाड़मेर में है। अगला फैक्ट देखिए, बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश परतदार चट्टानों से ढका है। ये चट्टानें टर्शियरी काल से प्लिस्टोसीन काल की है और इन चट्टानों में जुरासिक काल के अवशेष है जो हमें मिलते हैं। ये भी आप ध्यान में रखिए। जैसलमेर का जो आकलवुड फॉसिल पार्क भी जुरासिक काल का है, ठीक है। और टर्शियरी चट्टानों में तेल व गैस के भंडार पाए जाते हैं। अगला सवाल है, अर्ध शुष्कीय मरुस्थलीय प्रदेश में वर्षा होती है 25 से 50 सेंटीमीटर, 30 से 60, 60 से 90 या फिर 20 से 30 सेंटीमीटर। उत्तर हो जाएगा अपना ए, 25 से 50 सेंटीमीटर। अगला सवाल है, अर्ध शुष्क मरुस्थलीय प्रदेशों को कितने भागों में बांटा गया है? अर्ध शुष्क मरुस्थलीय प्रदेशों को 3, 4, 5, 6। उत्तर हो जाएगा ब, चार भागों में। कौन कौन से? गोड़वाड़ प्रदेश, लूनी का मैदान या बेसिन कह सकते हैं, शेखावाटी का अंतःवृत्तीय जलीय बांगड़ या बांगर प्रदेश, नागौर उच्च भूमि प्रदेश, घग्गर का मैदान, ठीक है। आगे देखिए, लूनी नदी कहाँ से निकलती है? नाग पहाड़ अजमेर से, छप्पन पहाड़ियाँ अजमेर, हल्देश्वर पहाड़ियाँ बाड़मेर, या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर हो जाएगा लूनी जो नदी है वो नाग पहाड़ अजमेर से निकलती है। इससे संबंधित और फैक्ट देख लीजिए, यहाँ से ये सागरमती के नाम से निकलती है तथा अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर, जालोर होते हुए कच्छ के रन में मिल जाती है। और बालोतरा के पहले इसका जल मीठा रहता है, बाद में खारा हो जाता है, अतः यह मीठी खारी नदी के नाम से भी जानी जाती है। अगला सवाल देखिए, शेखावाटी या बांगड़ प्रदेश में खोदे जाने वाले कुएं कहलाते हैं जो कच्चे होते हैं, कच्चे कुएं, जौहड़, नाडा, दोनों, केवल ए।
उत्तर हो जाएगा स। ठीक है, जोहड़ का गहरा स्थान चोभी कहलाता है। सीकर, झुंझुनू, चुरू क्षेत्र राव शेखा ने बसाया था, इसलिए शेखावटी क्षेत्र जो ये कहलाता है। ढूंढाड़ क्षेत्र में कुओं को बेरा कहा जाता है। कुओं क्या कहा जाता है ढूंढाड़ में? बेरा कहा जाता है। बीड़, शेखावटी वो घास, शेखावटी के अंदर जो घास के मैदान होते हैं वो बीड़ कहलाते हैं। और बीहड़ नदियों के कटाव से बने गड्ढे। अगला सवाल है अपना, नागौर उच्च भूमि का विस्तार है। लूणी बेसिन व शेखावटी प्रदेश के मध्य स्थित नागौर जिले की ऊंची उठी हुई भूमि या लूणी बेसिन व गोडवाड़ प्रदेश के मध्य की भूमि, दोनों ही सही है या दोनों ही नहीं? तो नागौर उच्च भूमि का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? उत्तर हो जाएगा अपना ए, ए विकल्प यहाँ पर सही होगा। व्याख्या में देख लीजिए। सांभर, डीडवाना, कुचामन में केशकत्व पद्धति से नमक तैयार किया जाता है। कुबड़पट्टी, बांकापट्टी, तो इसमें नागौर व अजमेर जिले के मध्य पाई जाने वाली फ्लोराइड युक्त जो जलपट्टी है, इसमें 10 ppm से अधिक फ्लोराइड होने से फ्लोरोसिस नामक रोग होता है, जिससे दांत पीले व हड्डियां टेढ़ी व कमज़ोर हो जाती हैं। और राज्य में फ्लोराइड से सर्वाधिक प्रभावित जो जिला है वो नागौर है तथा सर्वाधिक प्रभावित जो गांव है वो आसरवा गांव मकराना में है, जो नागौर डिस्ट्रिक्ट में ही है। अगला सवाल है, राज्य में हिमालय का जल लाने वाली एकमात्र नदी कौन सी है? घग्गर, चंबल, बनास, लूणी। उत्तर हो जाएगा ए, घग्गर नदी है। फैक्ट देख लीजिए इससे जुड़े हुए। यह नदी राजस्थान की अंतः प्रवाह की सबसे लंबी नदी है। यह नदी हिमाचल के कालका शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती है तथा हनुमानगढ़ के टिब्बी नामक स्थान पर राजस्थान में प्रवेश करती है। और घग्गर नदी के पाट को नाली कहा जाता है। और घग्गर नदी के घग्गर नदी का जो उपजाऊ मिट्टी का क्षेत्र है वो बग्गी कहलाता है। पश्चिमी राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र स्थान रानीवाड़ा जालोर में है और नाचना गांव जैसलमेर का यह गांव मरुस्थल के विस्तार के लिए जाना जाता है। तो ये थे राजस्थान के भौतिक प्रदेश के पहले पार्ट में कुछ विशेष प्रश्न। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लेना ताकि आने वाली वीडियोज़ की सूचना आपको मिलती रहे। फिर मिलते हैं।